मैं विशाल कुमार और आप देख रहे हो B Mission TV YouTube channel को। आज हम आपके बीच यूपी की सियासत और यूपी में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव 2022 से जुड़ी हुई तमाम छोटी बड़ी खबरों को लेकर हाजिर हुए हैं। एक नहीं बल्कि तमाम छोटी बड़ी खबरों को लेकर हाजिर हुए हैं। तमाम छोटी बड़ी खबरों को विस्तार से समझाएंगे, साथ ही साथ एक महत्वपूर्ण विषय पर भी बातचीत करेंगे। कुछ सवाल आपके बीच रखेंगे, उनका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। फिलहाल हम बात कर लेते हैं आज की जो सबसे ज़्यादा बड़ी खबर है। सबसे ज़्यादा बड़ी खबर हम आपको बताएंगे बहुजन समाज पार्टी उत्तर प्रदेश पश्चिमी यूपी यानी पश्चिमी यूपी की ग्यारह जिलों की अट्ठावन सीटों पर कैसे कमाल कर सकती है। विस्तार से सब कुछ बताएंगे। मायावती से जुड़ी हुई खबर है और मायावती ने बड़ा कमाल कर दिया है। आज आपको पता ही है कि आज पश्चिमी यूपी के अट्ठावन सीटों पर मतदान है, तो सब कुछ बताएंगे। अखिलेश यादव से भी जुड़ी हुई है, चंद्रशेखर से भी जुड़ी हुई खबर है। तो आप फिलहाल बने रहें इस वीडियो में आखिरी तक। इस वीडियो करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर। तो आइए हम आपको बताते हैं बहुजन समाज पार्टी कैसे उत्तर प्रदेश की अट्ठावन यानी उत्तर प्रदेश पश्चिमी यूपी की ग्यारह जिलों की अट्ठावन सीटों पर कैसे इतिहास रच सकती है। और बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा हैं, उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा दावा किया है। तो फिलहाल हम आपको बताते हैं आखिर कैसे बड़ा कमाल उत्तर प्रदेश की अट्ठावन सीटों पर, जो कि उत्तर पश्चिमी यूपी की अट्ठावन सीटों पर बसपा कर सकती है। आज 10 मार्च है और आज 10 मार्च को पश्चिमी यूपी की अट्ठावन सीटों पर मतदान है। 11 जिले यानी 11 जिलों में आज मतदान होगा। फिलहाल जिनको नहीं मालूम हम आपको बताते हैं कौन कौन से जिलों हैं। आज जो मतदान हुआ 11 जिलों में शामिल हैं शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, हापुड़, गाजियाबाद, बुलंदशहर, मथुरा, आगरा, गौतम बुद्ध नगर, नोएडा और अलीगढ़। यानी इन 11 जिलों में आज मतदान होगा। बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी इन जिलों में काफ़ी ज़्यादा मजबूत हैं। इन सीटों पर मतदान के देखते देखने के बाद बहुजन समाज पार्टी के जो चिंतक हैं, राजनीतिक विश्लेषण हैं, वो क्या कहते हैं हम आपको बता दें। सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा दावा किया जा रहा है कि बहुजन समाज पार्टी जीत सकती है। अगर बहुजन समाज पार्टी को अट्ठावन सीटों पर जो भाजपा को हराना चाहते हैं, अगर उन्होंने बहुजन समाज पार्टी को वोट ना करके अगर समाजवादी पार्टी को दिया तो भारतीय जनता पार्टी आएगी, अगर बहुजन समाज पार्टी को दिया तो भारतीय जनता पार्टी हार जाएगी। तो ये क्यों दावा ठोक रहे हैं हम आपको बताते हैं। सबसे पहले आप स्क्रीन पर ये पोस्ट देख पा रहे होंगे, इसमें साफ साफ लिखा है पश्चिमी उत्तर प्रदेश का गणित, अगर मुस्लिम समाज सपा के प्रत्याशी को वोट देगा तो भाजपा का रास्ता क्लियर है, अगर बसपा के प्रत्याशी को देगा तो भाजपा रुक जाएगी, क्योंकि सपा का कोर वोट पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ना के बराबर है। ये साथ में बिल्कुल सही बात है, बस समाजवादी पार्टी का जो कोर वोटर है पश्चिमी यूपी में ना के बराबर है, जबकि दलित समाज का वोट 22 से 25 परसेंट है, जो कि बसपा का कोर वोट है। यानी कि 22 से 25 प्रतिशत जो वोटर वोट है, जो बसपा का कोर वोटर है, वो बसपा को मिलना ही मिलना है पश्चिमी यूपी की अट्ठावन सीटों पर। और अब मुस्लिम समाज को फैसला लेना है कि वह क्या चाहते हैं, भाजपा को रोकना चाहते हैं या भाजपा को लाना चाहता है। मुस्लिम समाज पर ये सवाल खड़ा किया है। फिलहाल अगर आप देखना चाह, अगर मुस्लिम समाज से कोई व्यक्ति इस वीडियो को देख रहा हो तो आप बताएं क्या चाहते हो आप, और पश्चिमी यूपी की अट्ठावन सीटों को लेकर आप क्या सोचते हो, हमें आप अपनी कमेंट में प्रतिक्रिया अवश्य दें। और फिलहाल जो भी इस वीडियो को दर्शक देख रहे हैं, आपको क्या लगता है पश्चिमी यूपी की अट्ठावन सीटों पर कौन सी पार्टी कमाल कर सकती है, कौन सी पार्टी इतिहास रच सकती है, और क्या बहुजन समाज पार्टी पश्चिमी यूपी की अट्ठावन सीटों पर प्रभाव डाल सकती है। फिलहाल जो मीडिया चैनल है, जो टीवी चैनल है, वो भी ये दावा कर रहे हैं तो मामला त्रिकोणीय रहेगा। बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती ने सीटिंग सेंस यानी जो प्रत्याशियों को टिकट दिए वो काफ़ी ज़्यादा सोच समझ के दिए। बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी अट्ठावन सीटों पर काफ़ी ज़्यादा मजबूत हैं और कुछ कमाल कर सकते हैं। फिलहाल आज का जो चुनाव को ध्यान में रखते हुए, आज के चुनाव को ध्यान में रखते हुए बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हैं जो सतीश चंद्र मिश्रा हैं, उन्होंने एक बड़ी अपील की है। उन्होंने सबसे पहले वीडियो साझा किया है सोशल मीडिया पर। वीडियो दिखाने से पहले हम उन्हें वो दिखाएंगे जो उन्होंने लिखा है। उन्होंने कहा है कि मैं सतीश चंद्र मिश्रा, यूपी की जनता जनार्दन जनादर से मेरा निवेदन है कि अपने हक और अधिकारों के लिए कल के दिन अपने वोट का सही उपयोग करें। लोकतंत्र में संविधान बचाने के लिए चुनाव बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसीलिए प्रदेश के समग्र विकास के लिए BSP को वोट करें। यानी कि बहुजन समाज पार्टी जो राष्ट्रीय महासचिव हैं सतीश चंद्र मिश्रा, उन्होंने अपील की है बहुजन समाज पार्टी को वोट करें। फिलहाल जो सतीश चंद्र मिश्रा ने उन्होंने वीडियो साझा की है, फिलहाल आप उस वीडियो को देखिए। साथ।
दिनांक 10 तारीख को यानी कि कल जो पहला फेज उत्तर प्रदेश के चुनाव का है, उसमें मेरी सभी लोगों से अपील है कि आप लोग अपने भविष्य को सुधारने के लिए, बेरोजगारों को रोजगार दिलाने के लिए, किसानों को उनका हक दिलाने के लिए, महिलाओं को सुरक्षा दिलाने के लिए, जिसके लिए वो परेशान हैं आज के रोज, आप सभी लोग अपना वोट हाथी के बटन को दबाकर और बहुजन समाज पार्टी को जितने भी हमारे प्रत्याशी हैं उनको जिताने के लिए आप अपना वोट दीजिए और अपनी खुद की सरकार बना करके इस प्रदेश में एक भाईचारा बनाते हुए अमन चैन की सरकार की स्थापना करके बहन मायावती जी को पांचवी बार उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बनाने में अपना योगदान दीजिए। ये हमारी आप सबसे विनम्र अपील है। धन्यवाद।
साथियों, आपने ये वीडियो देखा, सतीश चंद्र मिश्रा विनम्र निवेदन कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की जनता से कि उत्तर प्रदेश की जनता इस बार बहुजन समाज पार्टी को वोट करे। अब क्योंकि बहुजन समाज पार्टी पश्चिमी यूपी में काफ़ी ज़्यादा मजबूत है, बहुजन समाज पार्टी का काफ़ी ज़्यादा बेस वोट है, कैडर वोट है, जो कि बहुजन समाज पार्टी को मिलना ही मिलना है। और रही बात दूसरी, जैसे कि आप ले लो रविंद्र भाटी और मनवीर भाटी, तमाम जो बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी हैं, और यहाँ से ले लीजिए जो मथुरा ज़िले से ले लें तो श्याम सुंदर शर्मा जो कि आठ बार के लगातार विधायक हैं और दावा किया जा रहा है कि वो नौवीं बार भी विधायक बन सकते हैं। खैर विधानसभा से चारू कहन तमाम जो बसपा के जो प्रत्याशी हैं, लगभग दस बीस जो प्रत्याशी हैं वो जीते जिताए रखे हुए हैं, ये अनुमान लगाया जा रहा है। अगर आपको क्या लगता है अगर मुस्लिम समाज किसको वोट करेगा किसको नहीं, फिलहाल अपनी कमेंट में राय देना। हाँ, आप किसका वजूद देख रहे हो उत्तर प्रदेश के चुनाव में, ये भी फिलहाल अपनी कमेंट में राय देना। उत्तर प्रदेश में आज दस मार्च को पहले चरण के चुनाव हैं और साथियों काफ़ी ज़्यादा उत्तर प्रदेश की जनता अपना रुख सोच समझ के वोट करे, यही मेरी सभी से अपील है। और फिलहाल आपको क्या लगता है उत्तर प्रदेश की जनता किसकी तरफ झुक रही है, ये हमें कमेंट में राय देना। बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती ने जो पश्चिमी यूपी में जो रैलियाँ की हैं, जैसे कि सबसे पहले आगरा में की थी, फिर गाजियाबाद में की, फिर अमरोहा में की, अमरोहा के बाद सहारनपुर में की, सहारनपुर के बाद अलीगढ़ में की, अलीगढ़ के बाद मायावती पंजाब चली गई और आज की जो रैली है रुड़की में है। साथियों हम आपको बता, रुड़की में मायावती की रैली है। पश्चिमी यूपी में मायावती ने काफ़ी ज़्यादा असर डाला है अपनी रैलियों से। अलीगढ़ में तो काफ़ी ज़्यादा सैलाब उमड़ा था मायावती को देखने के लिए। आपको क्या लगता है मायावती रैलियों का फ़र्क पड़ेगा या नहीं जनता पर, फिलहाल अपनी कमेंट में राय देना। आप देख रहे थे B Mission TV YouTube channel को। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, B Mission TV चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, जिससे कि ये मजबूत तरीके से आपकी और आपकी बहुजन समाज के लोगों की आवाज़ जन जन तक पहुंचाता रहे, बहुजन समाज से जुड़ी हुई तमाम छोटी बड़ी खबर आप तक पहुंचाता रहे। फिलहाल आप B Mission TV YouTube channel को सब्सक्राइब करें। वीडियो आखिरी तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय भीम, जय भारत।